नमस्कार दोस्तों आप सब कैसे हो आज मैं बताने जा रहा हूं जो आपको यूट्यूब भेजता है वाउ यूर्श ओट इज वेंग नोटिस मतलब आपके शौट वीडियो को यूटूब भी नोटिस कर रहा है ऐसा क्यों और आप किस तरीके से बनाते हैं उस पर आज मैं बात करूंगा पूरा अच्छा डिटेल से समझाओंगा अच्छा से देख लेजिए और कल के लिए भी एक वीडियो बनाया हूं यूटूब वीडियो को बाइरल ट्रेंडिंग में कैसे लाया जाए एक एक पॉइं सब कुछ है हो और वह किस तरीके से लाना है आज वही में बताने जा रहा हूं पूरा वीडियो देखिएगा और आप अपना हर वीडियो पे ऐसा लेके आईएगा वाव यूटूब नोटिस जो बोलता है इसका मतलब यही होता है आपने इतना अच्छा वीडियो बनाया है आपके वीडियो हर कोई देखना चाते हैं एक्जामपल के तोर पे अगर आपका वीडियो एक मिनट का है तो हर आदमी एक मिनट देख रहा है मतलब आपका वीडियो ना स्किप कर रहा है ना कट कर रहा है पूरा का पूरा देख रहा है साथ में उस पे अचिमेंट भी कर र यह चीज़ वो चेक करता है और यही चीज़ आज मैं बताने जा रहा हूं अच्छा से समझ लिजिएगा अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजिए क्योंकि ऐसे इसे नौलेज आपको देते रहते हैं जो आपकी हर वीडियो पे बाइरल हो आपकी हर वीडियो ट्रेंडिंग में जाए आप हमेशा अच्छा यूटूबर बन सके हैं आप हमारा जितने भी वीडियो हैं वह भी जाकर देख सकते हैं उससे आपको समझ में आएगा देखिए एक वीडियो आपको जो आता है यूटूब नोटिस करता है उसके लिए आपको क्या मेंबर को इंप्रेशन भेजा है अगर 5% से जायदा है उसमें से आपको 50 भी किलिक करता है और 50 भी आते हैं तो उसको गुड मानेगा लेकिन वही चीज अगर 10% हो तो सब को भेडी गुड बोलेगा अज जब भेडी गुड बोलता है ना इसके मतलब वह खास होते हैं उसको लगता है जिस वीडियो में भी खास है थमलीन का भी खास है और जो आपका वीडियो है अगर वास्टेम जैदा है तो भी खास है आप वास्टेम किस तरीके से बहा सकते हैं इंप्रेशन किस तरीके से बहा सकते हैं वो भी आप अच्छा से समझ लिजिए क्योंकि ये चीज स से ही समाझ हाज आपने वीडियो क्या बनाया है आप किस तरीके से वीडियो बनाया है और क्या उसमें बताने की कोशिस कर रहे है यह छीज थSee थमरीम में होना चाहिए अगर थमरीम यह चीज नहीं है तो आपकी थमली नहीं अच्छा नहीं रहेगा, कोई क्लिक ही नहीं करेगा, तो कैसे बरहेगा, तो यह चीज आपको समझना पड़ेगा, और इस पर आपको फोकस करना पड़ेगा, आपकी जो है ना, वीडियो अच्छे भी चलेंगे, और काम का भी होगा, इसलिए सबसे ज़्यादा ज करना है, वो भी आपको मैं बता जाओ, ठमलीन पर बनाने टेम, क्या के आपको बेसिक चीजें, ध्यान में रखना है, वो चीज मैं आपको बता जेता हूं, सरपथम कलर कंबिनेशन होना चाहिए, कलर कंबिनेशन यह है, आपको जो बैक्गरॉंड में है, उस पर लिखने की या पिला डालो, उस पर देखने में अच्छा लगता है, तो यही चीज है कलर कंबिनेशन, कलर कंबिनेशन अगर समझ गए, तो वो एट्यक्टिव बना सकते हैं, दूसरा चीज लिखने की फॉंट, आप हर एक चीज का फॉंट अलग-अलग होता है, हर जगा अलग-अलग इस्तामाल करना चाहिए, अब क्या होता है, बहुत सारे यूट्यूबर, एक ही फॉंट यूज करते हैं, एक ही में सब को खिजरी बना देते हैं, और फिर लगता है भाई, थमलिन बनाया है कि कचरा बनाया है, वो पताई नहीं चलता है, जिसके चलते भी नहीं होता है, तो एक मिनरता किसी वीडियो पर रक सकते हैं किसी मेंबर को तो यूजली वह मेंबर पूरा देखेगा ही देखेगा फर्स्ट इंप्रेशन इज लाष्ट इंप्रेशन बोला जाता है अगर फर्स्ट में आप समझा दो गए यह वीडियो उसके लिए है और उसको जो है ना उस तर करके देखिएगा बीच में पॉइंट चुट गया बात आपकी इंडिंग हो जाएगा तो ऐसा कभी भी नहीं करना है जब भी आप देखते हैं तो पूरा वीडियो देखिए दूसरा चीज है आपको वास्टेयां बरहाने के लिए हाइ क्वालिटी कॉंटेंट बनाने आज के दौर कंपीटिशन के दौर हैं अगर कंपीटिशन के दौर में भी आप अगर अच्छा वीडियो नहीं बनाते हैं तो आपकी कैसे कोई देखेगा यह चीज समझना परेगा अगर वीडियो थोड़ा खराब है तो वह चल सकता है लेकिन आपकी ओडियो क्वालिटी है तो आपकी वीडियो नहीं चलेगा क। आपकी ओडियो बना रहा है उसıllी सांग कोई चलेगा आपका वीडियो आपके टार्गेट ओडियंस तक पहुंचे यह नहीं जो आप बना रहे हैं यूटूब सिखाने वाला बात और जा रहे हैं किसी की जो है डांसिंग वाले पर या कुछ ऐसे डांस कैसे करें उस इंप्रेशन जा रहा है तो कि आपने कीवोड गलत लगा के वाला हूं क्योंकि देखिए जो चीज आप बना रहे हो उसी का ओडियंस होना जरूरी है अगर दूसरा ओडियंस रहेगा तो आपकी वीडियो कहां से चलेगा यह चीज आपको धियान में रखना पड़ेगा अगर यह चीज धियान में नहीं रखते हैं तो फिर दिक्कत हो बनने वाले हैं तीसरा चीज जो भी आप वीडियो बना रहे हैं सौट में एक मिनट से जायद आप बनाते नहीं हो तो सौट में यह चीज ज़रूरी होते हैं आप उसका स्टार्टिंग के 10 सकेंड इंटर्टेनिंग रखिए या थोड़ा सस्पेंसिंग रखिए उसे देख इसे चीज आने वाले हैं वह कंफ्यूज हो जाएंगे या इतना देखने में खो जाएंगे दस मिनट आगो और जो देखेगा उसको पता ही नहीं चलेगा इस तरीके से वास्टेम बढ़ जाएंगे और जब यह थोड़ा वीडियो देख लेता है तो मेंबर को क्या लगता ह वाई पूरा देखी लेता हूं यह चीज आपको समझना पड़ेगा आप हर वीडियो सौट वाला अगर यूटूब नोटीस कर रहा है इसका मतलब है आप जब भी वीडियो डालते हैं उसी टैम आप थमलीन चेंज कर सकते हैं यह चीज़ आप हमेशा समझ यह क्योंकि उसी आपने थमलीन बनाके डाल दी या फॉंट पर डाल दी और वह आपको यह स्टार्टिंग दिखिया तो भाई पूरा वीडियो क्यों देखेगा इस तरीके से डाली है जो थोड़ा लास्ट में हो उसको लगे भाई थोड़ा इंट्रेस्टिंग हो उसको थोड़ा जानने में हो क्योंकि देखिए साउट होते हैं साउट आज के टैमें ट्रेंडिंग होते हैं इतना इंस्टाग्राम क्यों बाइरल हो रहे हैं या टिक टॉक है या दूसरा चीज़ है क्योंकि हर मेंबर साउट देखना चाहते हैं अब आपको समझना परेगा साउट किस तरीके से बना सकते हैं ऊंघ है लेकिन यहां पर क्या है एक मिनत कर्केबंते औरgunt यहां पर आपको एक मिनत मेंबर य। तो नहीं रखना है, एक मिनट के लिए, तो वो चीज आपको फोकस करना पड़ेगा, देखें, बरे वीडियो में क्या होता है, जिसको सीखना होता है, वो आते हैं, लेकिन छोटे वीडियो में क्या है, इंटर्टेनमेंट के लिए आते हैं, सौट में जानने के लिए आते हैं और उसको उस तरीके से entertainment नहीं मिलेगा, तो वो छोड़के जाने की कोशिस करेगा, इस चीज़ पर आपको focus करना है, जो member भी न जाएं, और साथ में आपको जुरा भी रहें, और साथ में वो बने भी रहें, क्योंकि ये चीज़ अगर बने नहीं रहेगा तो ये चीज़ नही है, तो कोई notice क्यों करेगा, आप भी ये notice क्यों कर रहे होगे, क्योंकि अगर खास है तब तो कर रहे हो, अगर नहीं है, तो आप नहीं करोगे, ये चीज़ तो समझना परेगा, यही चीज में होता है, और ये चीज़ आपको समझना होता है, अगर आप समझ जाओगे, इसल long video बनाता हूं long video साम में 6 वजे हमेसा डालता हूं तो अब क्या होता है सब हमारे audience को पता है जो 6 वजे वीडियो आएंगे उसी तरीके से पता रहेगा और short video में अगर आपके viewer को पता है उस time video आएंगे तो 30 से 20 सेंड़ जो होता है ना उसको यह तो तो समझने में चला जाएगा वीडियो किस पर हैं और तब तक जो है न वह इसकी भी करेगा तब तक तो पूरा वीडियो चल गया होगा तो शौट वीडियो बनाने के लिए थोड़ा दिमाग के साथ जो है न चलाकी भी किजिएगा न आपकी वीडियो बाइरल भी होंगी और तो थोड़ा देखने में लगेगा क्योंकि साथ वीडियो अगर थोड़ा आपने नौलेज़ लगा दिया थोड़ा ट्रिक लगा दिया इसली ग्रूफ हो जाईएगा यह चीज़ गरेंटी है क्योंकि आज के टेमस आप वीडियो को गरू करना न बहुत हीजिया बहुत कुमा के थोड़ा मसाला दाल के बना देते हैं वीडियो वह यह चीज़ ट्रेंट करने लगता है फिर लगता है भाई यूटूब तो नोटिस कर लिया अरे भाई ऐसे चीज़ हर वीडियो नहीं होते हैं यह चीज़ समझना पड़ेगा होप यह चीज़ समझ गए हैं आपकी वीडियो पे यूटूब कब नोटिस करता है और कब नहीं करता है यह चीज़ आप जान गए होंगे अभी जान गए होंगे इस वीडियो पे लाइक और कमेंट कीजिए अगर न्यू है हमारे इस चैनल पे सस्क्राइब कर लिजिए क्योंकि ऐसा वीडियो आपके लिए हम ब बाइबाई!